मैं लॉट्स इरुला अदिवासियों को उनके गाउं में भी रहने नहीं देते कई सालों पहले जिनकी तीर अंदाजी के वाहवाई होती थी उन्हें कोई नहीं पूछता सरकार भी उनके साथ अनाथों की तरह सुलूग करती है इसलिए ये नौबत आई है तमिल राज्य के मूल निवासियों के साथ घिनोना सुलूग कर रही है हमारी सरकार दो चार पैसे कमाने के लिए दिन रात मेहनत करने वाली सेंगिनी लाखों रुपे दे कर उसे केस दबाने को कहा उसने कहा उसे पैसे नहीं चाहिए उसे अदालत से उमीद है और इस अदालत का फर्ज है कि वो सेंगिनी का कानून पर जो भरोसा है उसे तूटने ना दे और जो इस राज्य का इतिहास नहीं जानते ये सेंगिनी जो अपनी पती की गई हत्या का इंसाफ चाहती है वो सेंगिनी नहीं बलकि वो तो आज की कन्नगी है और इसका पेटीशन आज के जमाने का सिलपती कारम है इतिहास दोहराया जाएगा या इसे इनसाफ मिलेगा इसका फैसला मैं कोट पर छोड़ता है माई लॉर्ड्स गुन्हेगारों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए जिनका नुकसान हुआ है उन्हें भरपाई मिलनी चाहिए हम एरुला आदिवासियों के सम्मान की बाते तो करते हैं लेकिन आज भी उनी के गाउं में उन्हें रहने नहीं देते मैं चाहता हूं सेंगिनी को शेहर में एक घर बनाने की जगह दी जाए ये लॉक अप में हुए किसी मर्डर का कोई आम केस नहीं है ये एक ऐसी आदिवासी औरत के हक की लड़ाई है जिसकी कोई मदद नहीं करना चाहता और जिसके उपर रोज नहीं जुल्म किये चाह रहे हैं यही हिबसकॉपस पेटिशन है कोट का फैसला उसे नहीं साफ पी तेगा और उमीद पी ताथ आम मैं लोट्स